आज के दौर में जब सत्ता से सवाल पूछने वालों का शोषण और उनके खिलाफ हिंसा एक आम बात हो चुकी है, ऐसे में जनता यानी आपके मुद्दों की बात करने वाली पत्रकारिता की जरूरत और भी बढ़ गई है। इस पत्रकारिता को आगे बढ़ाने के लिए आप न्यूज़क्लिक को ज्वाइन करके हमारे सदस्य बन सकते हैं। हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करने के साथ ज्वाइन भी कीजिए ताकि हम आपके मुद्दों की बात आपके लिए आप तक पहुंचा सकें। नमस्कार, आदाब, मैं हूं pravin और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक का daily roundup शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। जम्मू कश्मीर के 11 जिलों में कोरोना के बढ़ते मामलों की वजह से सोमवार सुबह 7 बजे तक कर्फ्यू। एग्ज़िट पोल, bengal में कड़ा मुकाबला, असम में भाजपा एवं केरल में एलडीएफ को बढ़त। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में रिकॉर्ड तीन लाख छियासी हजार नए मामले, तीन हजार चार सौ अंठानवे मरीजों की मौत। दिल्ली की सीमाओं पर मौजूद धरना स्थलों पर मजदूर किसान साथ में मनाएंगे मई दिवस। और आखिर में bombay high court ने केंद्र और राज्य सरकारों से तय करने को कहा, क्या कैदियों के टीकाकरण के लिए aadhar card जरूरी? जम्मू कश्मीर के 11 जिलों में प्रदेश में बढ़ते कोरोना मामलों के मद्देनजर गुरुवार शाम से सोमवार सुबह 7 बजे तक के कर्फ्यू का ऐलान किया गया। Disaster management relief rehabilitation and reconstruction department के सेक्रेटरी सिमर, सिमरनदीप सिंह ने कहा, श्रीनगर, अनंतनाग, बारामुल्ला, कुलगाम, पडगाम, पुलवामा, गंदेरबल, जम्मू, कठुआ, रियासी और उधमपुर में कोरोना कर्फ्यू लगाया जाएगा। बता दें कि प्रदेश में बाकी देश की तरह कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। यहां पिछले 24 घंटों में कोरोना के 3023 मामले आए हैं और 30 लोग की मौत हुई है। जम्मू कश्मीर में अब कुल मामलों की संख्या एक लाख उनहत्तर हजार सतहत्तर हो गई है और 2227 मौतें हो चुकी हैं। फिलहाल यहां एक्टिव मामले 24,313 हैं। अगर एग्ज़िट पोल पर विश्वास करें तो तमिलनाडु को छोड़कर विधानसभा चुनाव में सत्ता विरोधी रुझान दिखाई नहीं देता। अधिकांश एग्ज़िट पोल का अनुमान है कि हाल ही में हुए चुनाव में गैर bjp दल 5 राज्यों में से अधिकांश में सरकार बनाने जा रहा है। भगवा पार्टी दो बड़े दक्षिणी राज्यों तमिलनाडु और केरल में कुछ सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है। आइए सुनते हैं इन चुनाव पर वरिष्ठ पत्रकार Abhisar sharma का क्या है कहना।
आपकी स्क्रीन्स पर प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि पश्चिम bengal के जो आखिरी चरण का मतदान है उसके लिए जोरदार तरीके से वोट डालें, कोरोना का ध्यान रखते हुए।
प्रधानमंत्री, आपके पास मंचों की कमी नहीं है जहां आप लोगों की संवेदनाओं, उनके दर्द को संबोधित कर सकें। एक सरकार का क्या काम होता है? एक सरकार का यह काम होता है ना कि आप लोगों को ऑक्सीजन दिलवाएं, दवाइयां दिलवाएं, अस्पतालों में बिस्तर दिलवाएं। आप वो सब नहीं कर पा रहे हैं, मगर आप लोगों के दर्द पर मरहम भी नहीं लगा रहे हैं। आपकी राजनीतिक भूख की बलि न जाने कितने लोग चढ़ रहे हैं। और मैं आपको बताता हूं क्यों। मैं सिर्फ पश्चिम bengal की बात नहीं कर रहा हूं कि इस वक्त पश्चिम bengal के अंदर किस तरह से कोरोना को लेकर हालात बद से बदतर हो रहे हैं। एक पॉलिटिकल पार्टी की राजनीतिक भूख के लिए आज पूरे पश्चिम bengal को कोरोना में झोंक दिया गया है। तुम आज की तारीख में जीत भी गए पश्चिम bengal, तो राज किस पर करोगे? लाशों पर, शमशान पर? मगर चलिए पश्चिम bengal की बात बाद में करेंगे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा uttar pradesh की। यह खबर देखिए दोस्तों, कायदे से इस खबर को हर राष्ट्रीय न्यूज चैनल की पहली हेडलाइन के तौर पर होना चाहिए था, मगर इसे पूरी तरह से दबा दिया गया है। आपकी स्क्रीन पर प्रयागराज के 28 और प्रदेश भर के 550 अध्यापकों की जिंदगी निगल गया कोरोना। पंचायत चुनाव की वजह से अकेले प्रयागराज के लगभग 1000 शिक्षक संक्रमित। दोस्तों, uttar pradesh के अंदर पंचायत चुनाव होते हैं, हमारे शिक्षा मित्रों, संविदा में जो शिक्षक हैं उन्हें ड्यूटी पर लगा दिया जाता है बगैर किसी सुरक्षा के। नतीजा आपके सामने, अखबार ये दावा कर रहे हैं 550 लोगों की मौत हो गई। ये देखिए एक और खबर, प्रदेश के 550 शिक्षकों की जिंदगी निगल गया कोरोना।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 30 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में लगातार तीसरे दिन भी कोरोना के रिकॉर्ड तीन लाख छियासी हजार चार सौ बावन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में तीन हजार चार सौ अंठानवे मरीजों की मौत हुई है। हालांकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब तीन लाख यानी दो लाख संतानवे हजार पांच सौ चालीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में पचासी हजार चार सौ चौदह मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ सतासी लाख बासठ हजार नौ सौ छिहत्तर हो गई है, जिनमें से दो लाख आठ हजार तीन सौ तीस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में रिकवरी रेट घटकर इक्यासी दशमलव नौ नौ फीसदी हो गया है, यानी कोरोना से पीड़ित एक करोड़ तिरपन लाख चौरासी हजार चार सौ अठारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। और इसी के साथ देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर सोलह दशमलव सात आठ फीसदी यानी इकतीस लाख सत्तर हजार दो सौ अट्ठाईस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की पंद्रह करोड़ बाईस लाख पैंतालीस हजार एक सौ उन्यासी डोज दी जा चुकी है, जिनमें बाईस लाख चौबीस हजार पांच सौ अड़तालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। साझा संघर्षों की खातिर अपने गठबंधन को आगे बढ़ाते हुए kisan संगठनों और केंद्रीय मजदूर यूनियनों ने बृहस्पतिवार को घोषणा की कि राष्ट्रीय राजधानी के प्रवेश द्वारों पर जारी विरोध स्थलों और सारे देश भर में मई दिवस या मजदूर दिवस को संयुक्त रूप से मनाया जाएगा।
किसान नेताओं ने कहा कि महामारी की विभीषिका को देखते हुए इस बार बिना किसी बड़े जमावड़े या रैली के ही मई दिवस को गांवों और मोहल्लों के स्तर पर मनाया जाएगा। इस बैठक में शामिल ऑल india kisan सभा के अध्यक्ष अशोक धावले ने NewsClick को बताया कि आगामी कार्यों की रूपरेखा तैयार करने के लिए दोनों समूहों के बीच राज्य स्तरीय समन्वय का रोड मैप तैयार कर लिया गया है। उन्होंने कहा, पारंपरिक तौर पर श्रमिक भारी संख्या में इकट्ठा होकर शहरों में मार्च निकालते हुए आठ घंटों के काम के अधिकार के लिए किए गए बहादुर संघर्षों को याद किया करते थे। लेकिन कोरोना वायरस के उभार और एक अक्षम सरकार जो आपातकालीन स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया करा पाने में नाकाम है, को देखते हुए हमने फैसला लिया है कि इस बार कोई भी बड़ा जमावड़ा या रैलियां नहीं निकाली जाएंगी। bombay high court राज्य और केंद्र सरकार से यह तय करने को कहा है कि कैदियों के टीकाकरण के लिए aadhar card जरूरी होगा या नहीं। जस्टिस दीपंकर दत्ता और जस्टिस जीएस कुलकर्णी ने कहा कि अगर aadhar card अनिवार्य होगा तो इसका असर पूरे देश में होगा। इससे पहले कोर्ट को यह पता चला था जेलों में कई कैदियों को इसलिए वैक्सीन नहीं लगाई गई क्योंकि उनका aadhar card वैलिड नहीं था। और जाते जाते हम पूर्व अटॉर्नी जनरल और पद्म विभूषण Soli Sorabjee को याद करना चाहेंगे, जिनकी आज कोरोना की वजह से मौत हो गई। सोराबाजी इक्यानवे साल के थे। उन्हें देश की न्याय व्यवस्था में बेहद समान रूप से देखा जाता है और उन्हें देश की अभिव्यक्ति की आजादी और मानवाधिकार के पहरेदार के रूप में भी जरूर याद किया जाता है। आज के daily roundup में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।